Muskan cook with me में आज हम बनाएंगे corn pulao. Sweet corn तो आपने बहुत तरीके से खाया होगा, लेकिन जब आप कॉर्न को चावल के साथ खाएंगे pulao के रूप में तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखने में ये कितना कलरफुल और यमी लग रहा है, उतनी ही जल्दी भी ये बन जाता है और बहुत आसान भी है इसे बनाना। corn pulao को आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, इसे शाम के स्नैक्स में भी आप बना सकते हैं और गेस्ट के लिए भी मेन्यू में आप ये corn pulao रख सकते हैं। यकीन माने उन्हें भी ये बहुत पसंद आएगा। अब जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हम शुरू करते हैं corn pulao बनाना। corn pulao बनाने के लिए हमें चाहिए बॉयल कॉर्न, चावल। चावल को मैंने पहले ही उबाल के रख रखा है, कटे हुए प्याज, बारीक कटे टमाटर और मिर्च। मैंने एक हरी और एक लाल मिर्च लिया, आप चाहें तो दोनों हरी मिर्च भी ले सकते हैं। अब एक कढ़ाई लें और उसमें डालें घी। मैं इसमें घी डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसमें रिफाइंड या सरसों का तेल जो भी आप अपने घर में यूज़ करते हो वो डाल सकते हैं। अब इसमें डालें थोड़ा सा जीरा। जीरे को हल्का सुनहरा होने के बाद अब इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज। प्याज डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसी तरह चलाते रहना है। प्याज को आप धीमी गैस पर ही भूनें। आप नोटिस करेंगे कि कुछ देर में इसका रंग चेंज होने लगेगा। इसी तरह आप इसे चलाते रहें। प्याज को थोड़ा जल्दी भूनने के लिए आप इसमें एक चुटकी नमक भी डाल सकते हैं, उससे प्याज काफ़ी जल्दी भुन जाते हैं। प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे साबुत मिर्च, हरी और लाल मिर्च। मैंने मिर्च को बीच में से काट लिया है, आप चाहें तो इसे किसी और आकार में भी काट सकते हैं, जैसे गोल या किसी और आकार में आप काटना चाहें। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे टमाटर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर डालने के बाद इसे एक से दो मिनट तक इसी तरह चलाते रहें, जिससे कि टमाटर में सॉफ्टनेस आ जाए। अब इसमें डालेंगे चावल जो हमने पहले ही उबाल के रख रखे हैं और डालेंगे बॉयल कॉर्न। अब इसमें डालें थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। थोड़ी सी लाल मिर्च, अगर आप इसमें काली मिर्च डालना चाहें तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं। और डालें इसमें garam masala. ये सभी मसाले डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि जो भी सामान हमने इसमें डाला है वो इसमें अच्छे से मिल जाए।
लग रहा है ना pulao कितना बढ़िया और कलरफुल सा, जितना कलरफुल ये दिखने में लग रहा है उतना ही अच्छा ये खाने में भी लगेगा। और बच्चे तो इसे देखते ही खुश हो जाएंगे, आपसे बिल्कुल इम्प्रेस हो जाएंगे। तो इसे ज़रूर ट्राई करें आप। जो भी सामान हमने इसमें डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब आप गैस को ऑफ कर दें और हमारा corn pulao बनकर बिल्कुल तैयार है। आप corn pulao को ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे कि कोई भी नई वीडियोस आप मिस ना करें।